हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का to game number two. It's time for the Knight Riders versus MI New York and वापस होगा game at the Grand Prairie Stadium in Dallas. याद रखिएगा कि ये मुकाबला है at six A M Indian time. Sure नहीं हूँ कि फाइनल अपडेट मिलेगी कि नहीं इस टीम की, इस मैच की आपको, बट अगर होगी तो आपको मिल जाएगी यहाँ पे at the rate fantasy cric pro on Telegram, तो वहाँ ज़रूर जुड़ेगा। लिंक है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। And like always remember to hit the like button and hit the bell icon अगर आपको सारे वीडियोस की नोटिफिकेशंस चाहिए। अब चलते हैं आज के Predictions की तरफ। तो विन प्रेडिक्शन इस मुकाबले के लिए MI New York I think should be able to win this one. दोनों टीम्स को कमबैक करने की ज़रूरत है, बट मेरे हिसाब से एम आई न्यूयॉर्क फिर भी स्ट्रॉन्गर है। एंड जो खेलने का स्टाइल है, चाहे आप नाइट राइडर्स मैनेजमेंट की बात करो या उनके players in the form of Rossouw, Guptill की बात करो, ये ऐसे खिलाड़ी हैं कि जब चलेंगे तो एकदम सही है, नहीं चलेंगे तो फिर गेम पूरी तरीके से गिर जाएगा, जैसे लास्ट गेम में हुआ। स्मॉल लीग्स में खेलूंगा on MyMaster11 and mini G L and G L on Dream11 and Fantasy Dangal. App के लिंक्स है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, ज़रूर साइन अप करिएगा। And Exchange22 buys and sells हम डिस्कस करेंगे at the end of this video, so remember to stay tuned. Weather conditions for this game, clear weather है। पहले गेम के पहले कुछ रेन की संभावना है, बट ये गेम में तो टोटली क्लियर एटलीस्ट अभी के लिए है रेडार। अब चलते हैं टीम की तरफ। उसके पहले आप कंडीशंस की बात करें तो अच्छी बैटिंग कंडीशन रही है अब तक, एंड ऐसे ऐसा वेन्यू एंड ऐसा ग्राउंड है जहाँ पे डेथ बॉलर्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। साथ साथ में मिडिल ऑर्डर बैटर्स को भी आप ट्राई कर सकते हो अगर आपको कोई डिफरेंशियल्स ट्राई करने हैं, एज बैटिंग का मौका सबको मिल रहा है एंड साथ साथ में रन स्कोरिंग अपॉर्चुनिटीज़ भी काफ़ी है। तो ऑल इन ऑल एक बैलेंस पिच है। एंड स्पिनर्स मैं ऐसे ही ट्राई कर रहा हूँ जो एकदम आउटस्टैंडिंग स्पिनर्स है, जो इंटरनेशनल ओवरसीज स्पिनर्स है, एज उनका यहाँ पे बोलबाला चला है अब तक। अब बनाते हैं हमारी आज की team. We start with the keeping section. यहाँ पे एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइस है आपके पास निकोलस पूरान। बाकी दोनों चॉइसेस भी जो हैं वो इंटरनेशनल ऑप्शन है यूएसए के, जसकरण मल्होत्रा एंड मोनांक पटेल। जसकरण मल्होत्रा ठीक ठाक टच में लगे थे लास्ट गेम, जीएल में कुछ टीम्स में ट्राई कर सकते हो, बट उसके अलावा ये सेक्शन में छेड़छाड़ करना रिकमेंड नहीं करूँगा मैं। बैटिंग सेक्शन की बात करें तो राइली रसो यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट चॉइस है। साथ साथ में है कायरन पोलार्ड जो not only with the bat but आके लास्ट गेम में बॉल के साथ भी कुछ ओवर्स करके गए थे। टिम डेविड काफ़ी अच्छे लगे and really good touch and ज़रूर रहेंगे मेरे टीम में। यहाँ पे एक जो पिक मैं डिसाइड करूँगा based on toss and lineups वो होंगे डेल ब्रेविस। अब सामने है LAKR की बॉलिंग जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है एंड अभी के लिए हेंस उनको नहीं रखा है, बट ये कॉल मैं लूँगा पोस्ट the toss. अगर ये गेम मैं फाइनली खेलूँगा तो, तो फिर वो डिसाइड होगी बात, बट अभी के लिए नहीं है इस टीम में। टिम डेविड के साथ आप इन्हें इंटरचेंज कर सकते हो।
बात करें ऑलराउंडर सेक्शन की तो एंड्रे रसल, सुनील नारायण एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड चॉइसेस हैं। एक मेरे पास यहाँ पे एक 50-50 पिक है, वो है एस टेलर। लास्ट गेम में जल्दी आउट हो गए थे बट बॉल के साथ भी दो ओवर्स किए थे, तो थोड़ी बहुत आपको ओवर ऑलराउंड वैल्यू मिल सकती है इनसे। एंड याद रखिए कि LAKR की जो मिडिल ऑर्डर है वो कभी भी कोलैप्स कर जा सकती है, तो वो हिसाब से अगर ये मिडिल ओवर्स डाल रहे हैं तो वहाँ पे इनका रोल अच्छा बन सकता है। बट जब बैटिंग करने आएंगे तो इतना ईजी नहीं होगा, सामने कुछ स्ट्रॉन्ग बॉलर्स हैं। हेंस ये भी एक 50-50 चॉइस है जो डेविड ब्रेविस के साथ रिप्लेस हो सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे डेविड वीज़ा खेलेंगे तो आप कंसिडर कर सकते हो, राशिद खान मोस्टली अनअवेलेबल। बात करें बॉलिंग सेक्शन की तो Trent Boult, Adam Zampa, Kagiso Rabada and Lockie Ferguson एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड पिक्स है। मैं कहूँगा कि चाहे ये फर्स्ट बॉलिंग हो सेकंड बॉलिंग हो, इनमें से किसी को भी छोड़ के मतलब नहीं बनता। एक जो पिक है जब पहले बॉलिंग करेंगे अली खान, तो मैंने ज़रूर ट्राई करूँगा कुछ टीम्स में। उसके अलावा इस सेक्शन से ऐसा कोई नहीं लगा मुझे। एक जो पिक है यहाँ पे वो मैं डिस्कस करूँगा in the GL options about Sarabjit Lada. Captain and vice captain की बात करें तो कैप्टन यहाँ पे होंगे ऑन्ड्रे रसल, स्पेशली अगर पहले बॉलिंग करेंगे तो फिर तो without a doubt. And vice captain अगर LAKR पहले बॉलिंग करती है तो फिर मैं जाऊंगा कायरन पोलार्ड के साथ एज बैटिंग फर्स्ट। मे बी आपको इनसे कुछ वैल्यू मिल जाए with bat and with ball. तो मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि इनका 70-80 पॉइंट का गेम होगा, बट बाकी भी जो चॉइसेस हैं वो ऐसे हैं कि चलेंगे तो ठीक, नहीं चले तो बहुत बड़ी तकलीफ़ें हो सकती है। तो हेंस ये एक ठीक ठाक पिक बन सकते हैं। अगर MI पहले बॉलिंग करती है तो फिर रबाडा बोल्ट दोनों में से एक, दोनों ही काफ़ी अच्छी चॉइसेस हैं। तो अभी के लिए डिफ़ॉल्ट टीम में इन्हें रख रहा हूँ मैं। अब डिस्कस करते हैं matchups and GL options. Matchups की बात करें तो Roy versus Boult 27 off 21 and 2 wickets, but याद रखिए कि बोल्ट रॉय कल ही T20 blast final खेल के आ रहे हैं, तो not sure कि अब तक पहुंचेंगे या नहीं। Pollard versus Narine and Pooran versus Zampa will be two very interesting matchups to watch out for. Pollard versus Narine 5 dismissals and strike rate भी कुछ खास नहीं है, बट क्योंकि हमने देखा पोलार्ड थोड़ा सा जल्दी आ रहा है तो मे बी नारायण के साथ इनका मैचअप इमीडिएटली हिटअप हो जाए, बट हो सकता है कि ये उनको खेल के निकालें एंड बाकी सबको टारगेट करें। पूरान वर्सेस जैम्पा की बात करें तो 17 ऑफ 13 2 विकेट्स। अब मैंने जैसे कहा था आप जसकरण मल्होत्रा को कुछ टीम्स में एज कीपर ट्राई कर सकते हो एन जीएल, तो उन टीम्स में आप पूरान को ड्रॉप कर सकते हो। Rossouw versus Rashid, Russell versus Rashid दो interesting matches, but Rashid available नहीं है तो डिस्कस करके मतलब नहीं है। High select drop risk bomb इस गेम के लिए हो सकते हैं कायरन पोलार्ड। अगर आपको लग रहा है कि MI New York की टॉप ऑर्डर अच्छा करेगी तो जो टीम्स में आप MI New York के टॉप ऑर्डर को बैक करोगे वहाँ पे आप ये रिस्क बॉम्ब ट्राई कर सकते हो। बट क्योंकि पोलार्ड बॉलिंग भी कर रहे हैं, मैं ये रिस्क बॉम्ब आपको स्मॉल लीग में ट्राई करने को अभी के लिए नहीं कहूँगा, क्योंकि वो बहुत एक रिस्की चीज़ बन सकती है।
उसके अलावा low select dark horse picks इस मुकाबले के लिए अली खान अगर ये करेंगे पहले बॉलिंग एंड सरबजीत लाडा अगर ये करेंगे सेकंड बॉलिंग, क्योंकि हमने देखा है कि LAKR की जो बैटिंग है स्पोराडिक है एंड विकेट्स थ्रो कर सकती है to spin. GL captaincy and vice captaincy choices, bowling first Lockie, bowling second Zampa and suitable in both scenarios Boult and Rabada दोनों ही एकदम टॉप क्लास चॉइसेस हैं, चाहे पहले बॉलिंग करें या बाद में। तो ये रही मेरी इस इस गेम की Predictions. अब चलते हैं Exchange22 पिक्स की तरफ। Exchange22 पिक्स की बात करें, स्टार्ट करेंगे with the LAKR side of things. सीधा मैं चलूँगा नीचे, एडम ज़ैम्पा 26 मैं ज़रूर ट्राई करूँगा in second bowling. Ali Khan and Lockie Ferguson if bowling first, I will try both of them out. यहाँ से और कोई पिक्स मैं नहीं रिकमेंड करूँगा। एम आई न्यूयॉर्क की तरफ चलते हैं सीधा। Kagiso Rabada, Trent Boult, I think ये बहुत सेफ चॉइसेस है मेरे हिसाब से तो दोनों, क्योंकि गप्टिल का फॉर्म कुछ ठीक नहीं रहा है एंड उन्मुक्त चंद के लिए ये काफ़ी हाई क्वालिटी पेसेस है, तो एक एक विकेट तो इनका टॉप में आ ही सकता है एंड डेथ में जब आएंगे तो काम आपको पूरा का पूरा वही करके दे सकते हैं। तो ये मेरे लिए दो टॉप चॉइसेस है। सरबजीत लाडा अगर सेकंड बॉलिंग करते हैं तो एट 18 मुझे लग रहा है एक विकेट तो आसानी से मिल जाएगा, जिससे आपको प्रॉफिट भी मिल जाएगा, दो मिल गया तो फिर डबल। हेंस ये मुझे एक काफ़ी अच्छे पिक लग रहे हैं। Steven Taylor if batting first and bowling second, मैं थोड़े शेयर्स इनके ट्राई कर सकता हूँ। Tim David if batting first, Kieron Pollard will be a call based on कितने बॉलर्स खिलाती है एम आई न्यूयॉर्क की टीम। तो ये रहे मेरे आज के Exchange22 पिक्स। अगर आपने Exchange22 पे साइन अप नहीं कर लिया तो जल्दी साइन अप कर लो with the link in the description of this video. आपको रुपीज़ फिफ्टी मिल जाएंगे रियल कैश, जिसको आप डायरेक्टली यूज़ कर सकते हो to buy the shares. So ensure that you try it out. And उसके अलावा एक जो इंटरेस्टिंग चीज़ है इस ऐप में वो ये है मल्टी बैगर। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, एक ही प्लेयर का एक शेयर खरीद सकते हो। तो एग्जांपल मैंने रसो का एक शेयर लिया दस रुपये में, एंड कब लोगे ये, जब आपको लग रहा है कि वो जो प्लेयर है वो आज का टॉप पॉइंटर होगा, ऐसा नहीं कि सेकंड या third highest pointer, top pointer. And अगर ये चल गए, समझे समझिए कि रसो आज बन गए टॉप पॉइंटर, तो टेन से मुझे मिल जाएंगे थर्टी वन टाइम्स, मतलब टेन का मुझे मिल जाएगा तीन सौ दस। तो ये एक इंटरेस्टिंग फीचर है, ज़रूर ट्राई करिएगा। जो प्लेयर्स पे आप कॉन्फिडेंट हो कि आज आके वो तोड़ देंगे एंड आपको हाई रिटर्न्स दे देंगे, तो आप ट्राई करिए। जल्दी मिलेंगे एक और Preview के लिए। And just for fun remember to predict in the comments, आपको क्या लगता है कितने रन बनाएंगे डेवाल्ड ब्रेविस इस मुकाबले में। Remember to hit the like button, stay subscribed and see you all very soon. Thank you so much for tuning in.